हेलो, अब हम लोग इस वीडियो में ये पता करेंगे कि फ्रैक्शंस क्या होते हैं, ठीक है। तो fraction पता करेंगे, पहले fraction क्या होते हैं, फिर fraction के टाइप, पहला टाइप कौन सा है, proper fraction, बहुत ईजी समझेंगे। फिर improper fraction क्या होते हैं ये, सेकंड में लाइक fraction क्या होते हैं ये, फिर उसके बाद आता है अनलाइक fraction, फिर अपन सीखेंगे मिक्स्ड fraction को कन्वर्ट करना है improper fraction में और improper fraction को कन्वर्ट करना है मिक्स्ड fraction में। समझ में आया बात? देखिए ध्यान से। पहली चीज़ जो हम समझ रहे हैं वो है fraction क्या होते हैं। Fraction कुछ नहीं होता, दो नंबर, दो नंबर के बीच में ऐसे उनको डिवाइड करना है, ऐसे उनको अपॉन लिखना है, ऐसे डिवाइड करना है कि वो एक होल का पार्ट हो, एक होल का क्या हो, पार्ट हो। जैसे मैं बोलूँ थ्री बाय टू, तो एक पार्ट है टोटल, उसमें कितना है, थ्री बाय टू पार्ट, मतलब पूरे एक होल में से तीन बटे दो पार्ट अलग करना, इसे क्या कहलाता है, fraction. Fraction का जो छत के ऊपर जो ये जो ये छत है, छत के ऊपर जो है उसे बोलते हैं न्यूमरेटर, और जो नीचे होता है इसे बोलते हैं डिनोमिनेटर, ठीक है। अच्छा, अब समझिएगा, fraction जो होते हैं दो टाइप के होते हैं। दो टाइप कौन कौन से हैं भाई? पहला टाइप है proper fraction और दूसरा है improper fraction, ठीक है। अब देखिएगा, समझिएगा मेरे साथ, proper fraction और improper fraction में अंतर क्या है, बहुत ईजी है। देखिए, पहला लिखता हूं मैं proper fraction. Proper fraction में देखिए क्या है कि जब भी कभी ऐसा नंबर, जैसे मैं बोलूं कि three by five, three by five, अब ये मुझे समझाइए आप कि फाइव नीचे है और थ्री ऊपर है, क्या ये फाइव थ्री को उठा पाएगा? हाँ उठा लेगा, क्योंकि देखो थ्री छोटा है और ये फाइव बड़ा है, तो फाइव आराम से उसको उठा सकता है। तो मैं बोलूँगा यस, ये बात proper है इसकी, ये बात क्या है, proper है। तो ये क्या कहलाएगा, proper fraction. अगर मैं उल्ट ऐसे बोलूँ कि टू बाई सिक्स, तो आप बोलोगे हाँ हाँ सिक्स बड़ा है, टू तो छोटा है, उठा सकता है इसको, तो बोलोगे हाँ ये भी क्या है, proper fraction. बात समझ में आई क्या? बात समझ में आई क्या? अच्छा, अगर मैं बोलूँ इम्प्रॉपर क्या होगा, improper fraction, मैं बोलूँ जैसे कि थ्री बाय टू, अरे टू ने थ्री को उठाया हुआ है, इम्प्रॉपर है बात, ये तो बिल्कुल सही बात नहीं है, ऐसे कैसे उठा लेगा, टू छोटा है, टू थ्री को कैसे उठा लेगा, तो क्या बोलेंगे इसको, improper fraction, ठीक है। अगर मैं बोलूँ सेवन बाई टेन, फिर आप बोलोगे नहीं नहीं ये भी इम्प्रॉपर है, ये भी इम्प्रॉपर है। बात समझ में क्या रही? तो इम्प्रॉपर। एक और होता है होल, एक और क्या होता है, होल।
जैसे मैं बोलूँ टेन बाई फाइव तो इसको काट के कितना आएगा? फाइव आ रहा है, कुछ नहीं है तो वन है अपॉन में। तो ये इम्प्रॉपर भी कहला सकता है और होल नंबर भी कहला सकता है। बात समझ में आई क्या? गुड। इसके बाद अपन समझेंगे अपना क्या हो गया, क्या क्या हो गया, proper fraction हो गया। आप पता लगा लेंगे fraction क्या होते हैं, proper improper हो गया। अब करेंगे लाइक और अनलाइक फ्रैक्शंस। ध्यान से देखिएगा, लाइक और अनलाइक फ्रैक्शंस। पहला, अगर मैं बोलूं टू अपॉन सिक्स और four upon twelve, like fraction है क्या? मैंने कहा कोई बात नहीं, देख लेते हैं। मैंने टू अपॉन सिक्स को लिया और काटा, कितना आया? वन अपॉन थ्री। ऐसे फोर अपॉन ट्वेल्व को लिया और काटा, कितना आया? वन अपॉन थ्री। दोनों आंसर कितना आ रहा है? वन अपॉन थ्री। तो मैं बोलूँगा yes, two upon six and four upon three are like fractions. बात समझ में आई? और जो ऐसा ना हो उन्हें क्या बोलते हैं? अनलाइक fraction. जिनका सॉल्व करने पे या रिड्यूस करने पे उनको इक्वल ना आए तो उन्हें क्या बोलते हैं? अनलाइक फ्रैक्शंस। बात समझ में आई? अब ध्यान से समझिएगा, अपन कन्वर्जन सीख रहे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, बहुत लोगों को नहीं आता। पहला हम सीखेंगे मिक्स्ड fraction को, मिक्स्ड fraction को कन्वर्ट करना है इनटू improper fraction. मैंने कहा ठीक है करते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन आ गया two one upon three, two one upon three. तो देखिएगा ये टू है, ये ऊपर छत के ऊपर वन है, ये थ्री है। ठीक है, ध्यान समझिएगा। देखो कैसे सॉल्व करते हैं, देखिएगा बड़ा ईजी है। कैसे सॉल्व करते हैं, इसका इससे मल्टीप्लाई, ठीक है, और फिर इस जो आंसर आया उससे ऐड, जो आंसर आया उससे क्या ऐड। जैसे देखो three into two, three into two plus one, और डिनोमीटर क्या होगा, जो इसमें भी डिनोमीटर है थ्री। बात समझ में आई क्या? इसका इससे मल्टीप्लाई और जो आंसर आया उसका इससे प्लस, और यहाँ पे जो डिनोमीटर, इसका डिनोमीटर वो भी इसका डिनोमीटर हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा सॉल्व हो गई six plus one upon three, seven upon three, या फिर सेवन अपॉन थ्री। बात समझ में आई क्या? ये होता है कन्वर्जन। ठीक है, इसके बाद अगर हम देख लें कि अब बताएगा कोई कि इम्प्रॉपर, एक और क्वेश्चन ले लेते चलो इसका थोड़ा समझ में आएगा आपको कि टू सेवन अपॉन थ्री का बता दीजिए सर। उनका ठीक है, देखो तो क्या फॉर्मूला क्या था, इसका इससे मल्टीप्लाई, तो थ्री मल्टीप्लाई टू ऊपर प्लस सेवन डिवाइड बाई कितना थ्री, तो कितना हो जाएगा six plus seven upon three, seven plus कितना होगा थर्टीन अपॉन थ्री। बात समझ में आई क्या? ये क्या हो जाएगा अपना सॉल्यूशन। अब देख लीजिएगा इम्प्रॉपर, अब मिक्स्ड को मैं इम्प्रॉपर करूंगा मिक्स्ड में, improper into मिक्स्ड। मैंने कहा देख लेते हैं, आ जाइए। मैंने लिखा यही क्वेश्चन, improper fraction है थर्टीन अपॉन थ्री, इन्हें कन्वर्ट करना है मुझे मिक्स्ड में। मैंने कहा ठीक है देख लेते हैं। ये जो ऊपर है न्यूमरेटर, इसको ऐसे डिवाइड कराइए आप, जो थर्टीन है उसको बीच में लिखिए यहाँ पे, और नीचे है ये डिवाइजर हो जाएगा यहाँ पे। अब आप उसको डिवाइड करने की कोशिश कीजिएगा, कितने बार हो जाएगा, थ्री थ्री या नाइन और थ्री फोर या ट्वेल्व, है ना, थ्री फोर या क्या ट्वेल्व, तो मैं बोला थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फोर जा कितना ट्वेल्व, ठीक है, थ्री फोर या ट्वेल्व। अच्छा थ्री फोर ट्वेल्व कितना बचा, यहाँ वन बचा, यहाँ कितना बचा वन बचा, वन बचा। अब इसको कन्वर्ट कर लीजिए आप, तो ये जो लिखा है ना यहाँ पे, इसमें थोड़ा सा गड़बड़ी हुई है गेस, लेकिन तब भी आप देख लीजिए ईजी है। ऐसे किया आपने थ्री फोर ट्वेल्व। अब यहाँ पे जो आया है ना ये आंसर जो आया है क्वोशंट, इसको लिखिए यहाँ क्वोशंट, नीचे वाला बंदा जो रिमाइंडर है वो ऊपर, और जो डिवाइजर है वो क्या है यहाँ पे, मतलब क्वोशंट क्या है फोर, डिवाइजर अपना फिर रिमाइंडर क्या बचा है वन, तो यहाँ पे, और ये आया तो यहाँ पे। समझ में आया क्या? तो ये अपना क्या हो गया, फॉर्म हो गया इसका, इसका मिक्स्ड फॉर्म हो गया, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं अपन, यहाँ पे ये देखते हैं सेवन अपॉन थ्री को, सेवन अपॉन थ्री को देख करके देखते हैं, सेवन अपॉन थ्री, तो सेवन अपॉन थ्री करके देखते हैं, तो यहाँ पे सेवन, यहाँ पे थ्री, तो थ्री टू जा कितना सिक्स, कितना बचेगा वन। अब देखिए क्या बताया था मैंने, ये जो आंसर आया है ये बीच का आएगा, आंसर हमेशा बीच का होगा। जो नीचे छत के हिसाब से रिमाइंडर है वो ऊपर चढ़ा दो उसको, और जो ऊपर पहले से ही है उसको नीचे कर दीजिए, तो इसका क्या हो जाएगा, ये मिक्स्ड fraction. I hope आपको बिल्कुल अच्छे समझ में आया होगा पूरा सब कुछ बातें। Thank you so much for watching this video.